आरुक के राजा जैसे किया आप लोग जानते हैं अभी हम कोरोना का पैंडायमिक सिटेशन में हैं काफी केसे बढ़ रही है तो आप लोग काफी वीडियो भी देखे रहेंगे कैसा इसका प्रिकॉशन होगरा लेना है जैसे कि हैंड ग्लॉस पहनना फेस मास्क पहनना फेस श करना तो इसके अलावे में आज आप लोगों को कुछ इनों इंट्रिंसिक फैक्टर्स के बारे में जुआता होंगा यह सब था एक्स्ट्रिंसिक फैक्टर्स जो हैंड ग्लॉस को गया बेना जैसे कि बाहर से हम कैसा प्रिकॉशन से रह सकते हैं राइट अपने शरीर का इम विद्धी पर्सन जिसको हेलफ मेंचन करने के आप एक चीज याद रखना कि एक ट्रांगल ले लेना ट्रांगल त्रीं कोरनर होगा वैसे है अपना हेलफ मेंचन करने के लेए तीन चीज को हेलब रखना है फर्स्ट टॉप्मोस्ट अधकि आइंगल में है यह ऑ्लेंस लेना पड़ेगा और दुसरा second important things of the triangle is the proper rest and relaxation ये तो अभी तो काफी लोगों को rest and relaxation काफी मिल जाता है but otherwise pre-corona phase it was you know लोगों का जो शिडल ता है तो अभी काम करना है तो अभी काम करना है तो अभी काम करना है or minimum sleep yeah minimum sleep you should have seven to nine hours of sleep every day without fail now coming to the third angle of a triangle it is the exercise exercise में it depends you know it depends from person to person age का difference भी होता है और it has to be subjective basically physical exercise on an average I would say that कि आप आपका जो general exercise करते हैं जैसा head to toes जो lying down position में सो के कर सकते हैं जिसको heart का problems है I don't say कि आप ज्यादा सुबह जागी जोगिंग करना चाहिए जो कम age है teenagers they can do spot jogging अभी बाहर जाके नहीं कर सकते हैं गर के अंदर ही running कर सकते हैं तोड़ा stretch-ups कर सकते हैं warm-ups कर सकते हैं but for the elderly people you know थोड़ा सा lying down exercise bedness के भी from toe to ankle से लेके head तक toe movements hipney movements हर जोइंस का movements होना चाहिए and this you can do it you know morning half an hour शाम को आदा गंदा यह चीज़ आप कर सकते हैं राइ लेकिन the most important exercise the most important in this era कर ना में क्या है यह ब्रीधिं एक्सरसाइस जी हां दोस्तों इस phase में कर ना में you should have a good breathing exercise इसके बारे में मैं अगला वीडियो में बता हूंगा तो तोटली मैं 3 series बता रहा हूं 3 series का videos दे रहा हूं 1st series यह है अभी 2nd series में breathing exercise का pattern बता हूंगा कैसा वो mechanism and anatomy and physiology of breathing exercise and 3rd में वो practicals बता हूंगा कैसा बता हूंगा कैसा honour